परिक्षित राजाये प्रश्न पुछो के मुरुत्यू माथे होई येने शुन करू अनित्यारे शुकदेवजी माहराज कहे छे के राजा येमने परमात्मानू भजन करू तस्मात्पारत्सर्वात्मा भगवानिष्वरो हरिही श्रोतव्यकिर्तितव्यस्च स्मर्तव्यस्चे चताभयं। राजा जेने निर्भई थाऊए ने येने इश्वरनू भजन करू ज्यासुदी जिवात्मा भक्ती नथी करतों त्यासुदी अनि मुक्ती नथी थती अनि ज्यासुदी मुक्ती नथी थती त्यासुदी भवात्वी मा भटकन शरूर है अलग-अलग जनम धारण कर्या करें क्या एक भारत मान, क्या एक अफगानिस्तान मान, क्या एक पाकिस्तान मान, क्या एक अमेरिका मान, क्या एक ओस्टेलिया मान क्या रेक मनुष्य बने, क्या रेक पशू बने, क्या रेक पक्षी बने, क्या रेक रुक्ष बने, क्या रेक टिडडा बने, पाकिस्तन माच इंडिया मावे इटले आ भाज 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 ना जनम आइवाज करे, आइवाज करे, आइवाज करे जनम बानु, शेटिंग करवानु, अजनम बानु, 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 अजनम बानु भक्ति इनिर्भई कर नारी जे नह्यतोन्य शिवफन्था भक्ति शिवाई कोई कल्यानकारी मार्ग न थी शुक्देव जी माराज के शे नह्यतोन्य शिवफन्था विशत सम्सृताविया वासुदेवे भगवती भक्ति योगो यतो भवेत राजा भगवान मा भक्ति शागे ने यना थी बिजो कोई सरेश्ट मार्ग कल्यान न थी न अतहा अन्या शि वहापन्था शीवटले कल्यानकारी कोई कल्यानकारी पंथ बिजो छेज नहीं भक्ति शिवाई माटे राजा मुरुत्यू थी बचू होई किता मुरुत्यू थी पार जवू होई तो भगवान नी भक्ति करवे काले में थोड़ी वाद करी थी के भक्ति इटले शूं मूल भज सेवायाम धातू थे अने भज सेवायाम धातू माथी भक्ति शब्द बने थे मूल अर्थ तो यवोज थायनों कि सर्व प्रकारे नी सेवा करवी इश्वर नी सेवा करवी भक्ति शब्द भज सेवायाम धातू माथी बने थे इतले स्वामिनायन भगवाने मुक्ति नी व्याख्या करी भक्ति थी मुक्ति मले अनी मुक्ति अटले शूं तो स्वामिनायन भगवाने शिक्षा पत्री मा एवी व्याख्या करी अक्षर दाम मा भगवान ना थाम मा भगवाननी जे सेवा करवी एज मुक्ती जे तत्र ब्रह्मात्मना ब्रह्मरूप थैने तत्र ब्रह्मात्मना कृष्ण सेवा मुक्तिष्च गम्यताम। नामस्मरण, दंडवद, प्रदिक्ष्ण आ नवधा भक्ति पन बतावी छे शास्त्रों मां। पन ये बदीज भक्ति साधन भक्ति शे। येना द्वारा परमात्मामा प्रिति जागे तो ये पराकाष्ठानी भक्ति के वाए। डंडवद करो पन जो भगवानमा हेतनो होए। तो ये भक्ति न थी। भगवानमा प्रिति जागे ये ज भक्ति शे। शान्डिल्य भक्ति सुत्र होए। नारद भक्ति सुत्र होए। के स्वामी नाण भगवाने शिक्ष्या पत्री मां करेली भक्ति नी व्याख्या। ये बद्धा ये एकज व्याख्या करे। के भगवानमा अत्ति शेजे प्रिति येनु नाम भक्ति। भगवानमा अत्ति शेजे प्रिति येनु नाम भक्ति। ये त छे भगवानमा ये भक्ती छे जो दंडवत करवात ही भगवानमा हेत ठाई तो इदंडवत साधन भक्ती ठाई अने भगवानमा येत ठाईू इस साध्य भक्ती ठाई अनि साध्य भग्ती ने कारणे जो दंड़ंगा आध्य जाए, तो इपन साध्य भग्ती चे हेत भगवानमा जागे ए भग्ती चे अनि जिना मा आहेत होई येनू स्मरण ओटोमेटिक थाई करुववनो पड़े येत होई नहीं, येनु स्मरण ओटोमेटिक थाकर, ये बुलायज नहीं, जिना मा प्रिती होई, जिटला अंशे प्रिती होई, इटलू येनु स्मरण रयाज करे, कोई वस्तु मा प्रिती होई, तो ये वस्तु साइम्विर्या करे, कोई व्यक्ती मा प्रिती होई, तो ये व अमेरिका ज्ञाव आया करता है बद्धूझ हार होई पन्थोई मालू इथ विल्य आपण यह रहा है वाले दोड़ ओडती हो तो यह लोग क्यारे जाहि इन क्यारे बदाईने मली ज्या पृती होई येनु स्मरण थ्या करे इहां मिर्याज करे येनु स्मरण करवो नो पड़े अजी सुधिमा लोको भगती नी व्याख्या समझताद नथी कोई पन प्रकारे भगवानमा हेत वधे ये भगती शे भागवतमा तो धर्मनी पन व्याख्या अटलिस करी प्रिती वधे एज परम धर्म शे जो भगवानमा हेत नो थाए तो गमी एटला सदाचा नू पालन करतो होई एना थी बीजोशू मतलब स्वामी ना नी भगवाने तो वचना मृतमा तियां सुधि किदू के वरणाश्रमना धर्म पालवा थी आ लोक मा किर्टी वधे अने मरीन स्वर्ग मा जाए इथी वधारे कोई प्राप्ती न थी खाली धर्मनी किम्मत अटली शे इटले भागवत येंबोल एक सवेई पुमसाम परो धर्मो प्रथमस कंदनो आश्लोक शे सवेई पुमसाम परो धर्मो यतह भक्ति ही अधोक्ष जे भगवानमा ज्यनाथी भक्ति वधे एज़ परम धर्म अशे ज्ये करवाथी भगवानमा प्रिति वधे इधर्मा शे इप्रिती केवी अहै तुग्य प्रति हता कोई पन स्वार्थ विनानी प्रिती वधे अने गम्मियवा देशकाल आवे तोई भगवान माथी प्रिती तुटे नहीं आवीजे प्रिती वधे इधार माशे